दोस्तों अगर आपके पास भी अधारकार्ड है तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ इंपोर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम अधारकार्ड के एक ऐसे फीचर्स के बारे में आपको जनकाई देने वाला हूं जो काफ़ी कम लोग जानते हैं तो आप बने रहे हैं मेरे साथ इस वीडियो में मैं हूं सर्वेश खुपता आप देख रहे हैं टेक उपता हिंदी तो दोस्तों अधारकार्ड की इस नए और अपडेटेट फीचर के बारे में जाने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फोन या फिर कम्प्यूटर के ब्राउजर में सिंपल सा टाइप करना यू आई डिया यहाँ पर आपको फर्स्ट लिंक मिल जाक इस पर आपको क्लिक कर लेना है और यहीं पर एक आपसन आपको और दे दिया गया है अपडेट, बाइमेट्रिक, डेटा एंड चेक की स्टेटस यहाँ पर आपको क्लिक करेना है इस पर क्लिक करते ही आपके सामने एक लॉगिन का पेच खुल कियागा यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल के लॉगिन का लेना देखे यहाँ पर आपको आधार में मोबाइल नंबर OTP के थुरू यहाँ पर आपको लॉगिन हो जाना है वाईस आधार नंबर OTP के बेस पर लॉगिन होने बाद कोशी तरह से dashboard आपके सामने, services का option खुल किया जागा, यहाँ पर एक नया dashboard आपके सामने खुल जागा, यहीं से आप अपने अधार संबन दी सारे operation को कर सकते हैं, या फिर online अधार से जितनी भी सेवाय हैं, सभी का आप उप्योग यहीं से कर सकते हैं, आधार कार्ट को download कर सकते हैं, पीबीसी आधार कार्ट के लिए order कर सकते हैं, order किये अधार कार्ट के status को track कर सकते हैं, bank में आपका आधार link है किने, उसको check out यहीं से कर सकते हैं, generate virtual ID यहीं से कर सकते हैं, अपने अधार कार्ट को unlock, unlock कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जिस features के बारे में हम बात करने बाले वो feature आपको यहीं पर मिल जाएगा authentication history यहाँ से आप चेक कर सकते कि आपने आधार कार्ड से किस तरह की services को ली है और last six month में आपने आधार कार्ड से कितने transaction किया है सारी की details यहाँ पर आप आजाएगी इस पर आपको simple सा tap करेना है इस पर जैसे ही tap करेंगे यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से एक नया page आपके सामने आएगा यहाँ पर कुछ information आपको feel करनी है यहाँ पर जिस भी month से आपको यहाँ पर check out करना है यहाँ पर देखिए select mandatory आपको दिया है यहाँ पर आपको selection करना है कि biometrics से आप चेक करना चाहते हैं biometrics NTP से करना चाहते हैं demographic से यहाँ पर हम all पर simple सा click कर देते हैं और जिस भी date से आपके आधार card का selection को check करना है कि आधार card से में कितने इता injection किया कई मेरे साथ fraud तो कोई नहीं हो रहा इसको check करने के लिए आपको यहाँ पर last six month का date को select कर लेना है और यहाँ पर जो भी आज का date final date है उसको select कर लेना है और यहाँ पर एक option आपको मिल जाएगा fetch authentication history इस पर आपको click करने ना है इस पर click करते ही page थोड़ा सा load होगा उसके बाद आपके सामने आपके आधार समद्धी सारे detail देखिए कुछ इस तरह से आ जाएगी कि आपके आधार के किस बेस पर access आधार का किया गया देखिए यहाँ पर OTP के माध्यम से इतने बार आधार को access किया गया है इतने बार by metric through से और यहाँ पर काड़ आपके face को detect करके कितनी बार आधार को access किया गया बायमेट्री को और आपके OTP को यहाँ पर सारा देख सकते हैं और साथ में यहाँ पर देखिए transaction की ID आ गई किस तरह से आपने transaction किया था सारे transaction की history यहाँ पर आ गई है इसको आप अच्छे से check out कर सकते हैं यहाँ पर आप नीचे आएंगे और सारे page इसमें दिये गए हैं सारे page को देखिए बारी बारी से आप चेक आउट कर सकते हैं और इस page को आप यही से download भी कर सकते हैं यहाँ पर download section का option आपको दिया गया है download PDF का इस पर आप क्लिक आपकी आधार का कितना यूज किया जा रहा है किस-किस फील्ड पें आपका आधारकार यूज किया गया है लाष्ट 6 मंत में इसकी जैनकारी को आप check out कर सकते हैं तो गास यहाँ थी चोटी सी जैनकारी आधार के एक हिडियन फीचर्स के बारे में वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बाक्ष में कमेंट करके बताएं साथ में चैनल पर फर्स्टाइम बिजित की हो चैनल को सब्सक्राइब पर के वेला आकान जुरूर प्रिस्ट कर दे और इस कमाल की इंफर्मेशन को सभी फेमिली और फ्रेंड के साथ सेरका न भूले मिलते कि इस वर वीडियो में तब तक लिए थंक्स फॉर वाचिंग जैहिन